ओपन एप बिजनस में आप सभी का स्वागत है कि आप जानते हैं कि स्रफ वर्टसिप यूस करके आप अपने बिजनस को कई गुना बढ़ा सकते हैं हजारों बिजनस मैंनिस आप को यूस कर रहे हैं आप भी अभी डाउनलोड करें ओपन आप आप इंडिया का बिस्निस सोशल नेटवर्क लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है आज जानते हैं इन्वर्टर मैन, कुवर सचदेवा यानि की सुकाम की सक्सिस्टोडी कहा जाता है कि जब कोई इनसान अपनी लगन, एकागर लक्ष और पूरे द्रड संकल्प के साथ जब कोई काम करता है तो उसको सफल होने से कोई नहीं रोक सकता जब परिस्तितियां आपके विपरीध हो और आपको कोई उम्मीद की किरण ना दिखाए दे रही हो तो इनसान को धहरे और सब्र नहीं खोना चाहिए और परिस्तितियों के आगे हार नहीं माननी चाहिए और लगातार सफलता के लिए आगे बढ़ते रहने का प्रयास करना चाहिए सुकाम इनवर्टर आज ये कंपनी विश्विख्यात है और करीब सत्तर से जादा देशों में इसका कारूबार फैला है और हाल ही में इसके मालिक कुवर सचदेवा जी ने बताया कि कंपनी का करीब 29 बिलियन डॉलर का टरनोवर है लेकिन शायद कोई ये नहीं जानता कि इ जिससे कुछ पैसे कमाया करते थे उन्होंने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि इतने बड़े स्तर पर वे बिस्नस करेंगे बाद में उन्होंने वो काम छोड़कर एक टीवी केबल वाले के पास नौकरी कर ली और घर घर जाकर केबल टीवी लगाते थे काफी समय संगर् और अपनी एक खुद की दुकान खोली जिसका नाम रखा सुकाम और फिर ये खुद के केबल डिस्ट्रिब्यूट करते थे उन दिनों इन्वर्टर बनाने की कमपनी विदेशों में भी नहीं थी एक दिन कुमर सचदेव ने विचार लगाया कि क्यों ना एक इन्वर्टर बनाने का काम शुरू किया जाए बस उसी दिन उनकी सफलता की शुरुआत हुई उन्होंने कई अच्छे इंजिनियरों को अपने साथ जोड़ा और बहुत चोटे स्तर पर इन्वर्टर बनाने का काम शुरू किया काफी लोगों ने उन्हें रोका भी कि आपको इस बिसनिस की कोई समझ नहीं है तो आप इसमें सफल नहीं हो पाएंगे लेकिन वो अपनी जिद पर अड़े रहे और बहुत जल्द इंजीनियरों की मदद से काफी अच्छे डिजाइन के इन्वर्टर मार्कित में लाए और सो भाग्यवश लोगों को इन्वर्टर बहुत पसंद आए दीरे दीरे उनका बिजनस अच्छा चलने लगा और जल्द ही पूरे भारत में उन्होंने सफलता पूर्वक अपना व्यापार जमा लिया कुवर सचदेव जी युवाओं के लि या डिगरी लेकर कोई बिजनसमैन नहीं बन सकता उसके लिए अच्छी समझ मेहनत और लगन की जरूरत होती है अगर आपके अंदर भी वो लगन है और सफल बनने का ज़स्बा है तो दुनिया की कोई ताकत आपको सफल होने से नहीं रोग सकती मित्रों अक्सर हम लोग ऐसे सफल लोगों की कहानिय अकबार या पत्रिका या टीवी पर देखते हैं और प्रभावित भी होते हैं लेकिन केवल कुछ ही समय के लिए उसके बाद हम फिर से अपने पुरानी जिन्दगी जीने में लग जाते हैं आज मैं चाहती हूँ कि आप भी अपने अंदर की शिंगारियों को बुझने ना दे आप भी अपने लिए कुछ बड़ा सोचे जैसे की कुवर सचदेव जी ने कहा अगर आपके अंदर भी सच्ची लगन और सफल बनने का ज़स्बा है तो दुनिया की कोई ताकत आपको सोचल नेटवर्क लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है